अध्याक्ष महोदे, आपकी अनुमत्ती से मैं एक जरूरी मामले पर बोलना चाहती हूँ, जो हमारे देश के समुहिक बविश्य को प्रभावित करता है। महामारी शुरू होने के बाद से हमारे बच्चों को जो हमारा वविश्य है, उन्हें सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। देश के सभी संस्ताव में से स्कूल ही सबसे पहले बंद हुए थे और सबसे आखिर में खुले हैं। जब स्कूल बंद हुए थे तो मिटेई मील की यह वस्तावी रुख गई थी। यह तो राष्टिया, Food Security Act और Supreme Court के आदेश ते जिनके कारण लोगों को सुखाराशन दिया गया। लेकिन बच्चों के लिए सुकाराशन पके हुए पौश्टिक भोजन का कोई विकल्प नहीं। यह साच है कि हमारे बच्चों के पारिवारों की आजीविका में बहुत बुरे संकत का सामना करना पड़ा है। ऐसा संकत जिसका सामना बीते वर्षों में कभी नहीं हुआ था। लेकिन अब जैसे जैसे बच्चे स्कूलों में वापस आ रहे हैं, उन्हें और भी बहतर पोशन की अबशक्ता है। यही नहीं मिड़े मील से उन बच्चों को वापस स्कूल लाने के भी मदद मिलेगी, जो इस महमारी के दौरान स्कूल चोड़ चुके है। अध्यक्षी, National Family Health Survey 2019 के अनुसार हाल के वर्षों में पांच वर्ष से कम आयों के वो बच्चे जो बहत कमजोर है, उनका प्रतिशाद 2015-16 की तूलना में बढ़ा है। यह चिनका जानक है और इसे रोकने के लिए सरकार को हर संभाव प्रयास करना चाहिए। इसलिए अध्यक्षी, मैं आपके माध्यम से केंद्र सरकार से आगर करती हूँ कि इसीडियस का इक्राम के तहट गरम और पका हुआ भोजन फिर से शुरू किया जाए। और मिद्धेई मील को भी तुरंट शुरू किया जाना चाहिए। पौश्थिक भोजन सुनिश्चित करने के बाजित में प्रावदान किये जाने चाहिए। और साथ ही अंगनवारियों के माध्यम से गरम पका हुआ भोजन तीन साल से कम उम्र के बच्चों को और घर्ववती और स्तन पान कराने वाली महिलाओ के लिए भी उप्लाब्द होना चाहिए। और इसके लिए कम्यूनिटी कीचिन चुरू करने का प्रावदान करना चाहिए। तो अध्यक्षी मैं उम्मीड करती हूँ कि उसे जल्दी से जल्दी लागो किया जाएगा। श्री सुकान तमजुमदार जी